गुद बॉर्निंग स्टुएंट्स बिटा तुड़े वी विल स्टाट चैप्टर नॉमबर नाइन ठीक है आज हम चैप्टर नॉमबर नाइन स्टाट करेंगे एर एन एट्मोस्फेर तो बिटा वट इस एर जो हवा होती है आपको पता है ना वो किसले क्या उसकी इंपॉर् अगर हमें सास ना मिले तो हम मर सकते हैं और इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे components of air की air में क्या-क्या होता है जैसे oxygen आपने सुनिया oxygen हमारे लिए अच्छी होती है ठीक है और फिर ऐसे ही आपने carbon dioxide भी सुना होगा तो आज हम different ore gases के बारे में भी जानेंगी second आप क very clear के बारे में और उनके uses के बारे में ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं हमारे जो चैप्टर है उसकी reading साट करते है अर्थ is only planet known to have life on it due to the presence of air and water on it ये तो आपको पता है न कि हमारा जो अर्थ है हमारी जो प्रित्वी है वो अकेली planet अकेला ऐसा ग्रह है जहां पे life possible है म क्यों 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 कि यहां पे क्या क्या है air present है और water present है तो आज हम इसके बारे में जानते है about the air and its components air और उसके components के बारे में जानते हैं ठीक है तो सबसे पहले करते है components of air तो देखो ये जो circle दिख रहे है आपको तो अपनी जो अर्थ है उस पे 78% nitrogen है यानि सबसे जादा प से सास लेके जीते हैं ठीक है तो oxygen कितनी present है 21% water vapors और जो carbon dioxide है वो कितनी present है 1% और कुछ और जो gases है उनके traces मलब थोड़ी-थोड़ी gases और भी पाई जाती है तो आज हम उनके बारे में पढ़ते हैं अब air क्या है आप ये धिहान से देखो air is mixture of many gases air क्या है बहुत सारी gases के mixture है अब ही जब हमने circle में पढ़ा कि क्या क्या है air के अंदर composition पढ़ा ना nitrogen, oxygen, water vapor, carbon dioxide और other gases तो वो हम यहाँ पर देखते हैं इट contains almost 78% nitrogen, air में कितनी percent nitrogen होती है? 78% and about 21% oxygen और 21% क्या है? oxygen the remaining 1% अब जो 78 और 21 जब आप add करोगे तो 99% हो जाता है तो 99% में तो आपको nitrogen and oxygen मिल जाती है अब जो 1% बच गया उसमें आपको कौन कौन सी gases मिलते हैं? carbon dioxide, ozone, argon, इसके साथ-साथ आपको water vapor और dust particle भी मिलते हैं ठीक है? अब आता है oxygen, oxygen is needed by plants and animals, oxygen की ज़रुद किसको पढ़ते हैं? plants और animals को और oxygen क्या करती है? इसके साथ support is burning, किसी चीज़ को जलाते हैं तो उसको जलाने के लिए भी oxygen की requirement होती है nitrogen present in the air, controls burning, जो nitrogen air में present होто है वो burning को control करती है और oxygen क्या करते है? उसको support करते हैं जलने में help करती है, किसी चीज़ को जलाने के लिए oxygen चाही होती है अब देखो, if there was no nitrogen, अब हमने कहा कि जो nitrogen है वो burning को control करती है, तो अब देखो क्या होता है, कि अगर burning को control करती है, यानि क्या कहना चाह रहे हैं, ये chapter में वो समझते हैं, कि अगर air में nitrogen होती ही नहीं, तो जो small fires है, छोटी-छोटी जो आग लग जाती है, could become big ones, बड़ी बन सकती and would be unstoppable, और उसको रोका नहीं जा सकता, अगर nitrogen होती ही नहीं, अमारी atmosphere में, तो अगर छोटी से अब तिल्ली भी जलाते हो, माचिस की तिल्ली जलाते हो, तो तिल्ली भी इतनी जादा भड़क जाती, कि बहुत जादा आग बढ़ जाती है, उससे, plants absorb carbon dioxide to prepare their food by the process of photosynthesis, अब plants क्य जो एक gas का नाम हमने पढ़ा था, तो वो argon का मिलती है, आपको कहां यूज आती है, वो देखते है, argon is a gas which is present in very small amount, हमारे जो atmosphere में, बहुत कम amount में, आपको कौन से gas मिलती है, argon, और ये कहां यूज की जाती है, and is mainly using light bulbs and tube lights, जो आपके घरों में light bulbs and tube lights लगे होते है न, उनक gas मिलती है आपको, water is present in the air as water vapors, और water present होता है कैसे, water vapors की form में, तो अब आपको समझ में आए, क्या-क्या है components of air में, nitrogen 78%, oxygen 21%, जो बाकी gases है वो 1% ही है, अब उनमें जो oxygen है, वो plants और animals की requirement होती है, और जो oxygen है burning को support करती है, nitrogen control करती है burning को, अगर nitrogen ना होती तो जो आग है, वो डग जाती, बहुत जाता हो जाती, plants जो carbon dioxide उसको absorb करके अपना खाना बनाते है, photosynthesis process से, वहीं, argon के बारे में हमने क्या पढ़ा था, कि बहुत थोड़ी amount में available है, और कहां मिलती है आपको, यह कहां use की जाते है, light bulb और tube lights में, अब पढ़ते है, properties of air, कि air की property क्या है, property क्या हो आती है, तो क्या है, पहली चीज सो हमने अभी तक पढ़ी कि air is made up of particles of different gases, air अलग-अलग gases से मिलके बनी है, उसके बाद air is a gaseous state of matter, हमने matter के states पढ़ा है, solid, liquid and gas, तो air कौन सा state है, gaseous state है, और air की खुद special properties भी है, तो आज हम उसके बारे में पढ़ते है, पहली property हम क्या पढ deflated football क्या होती है, ऐसी football जिसमें हवा नहीं है, उसको एक digital weighing machine के उपर रखो और उसका weight not down करो, उसके बाद एक inflated, ऐसी football जिसमें हवा है, वो वाली आप machine पर रखो, weighing machine पर और फिर उसका weight देखो, आप क्या देखोगे, दोनों के ही weight में difference आएगा, जैसे देखो यहाँ पे इ inflated दी है, जिसमें हवा नहीं है बिलकुल भी, और यहाँ पे जिसमें हवा भरी हुए है, inflated football रखी गई है, तो दोनों के weight देखो, दोनों के weight में difference है न, it means कि जो air है, उसका weight होता है, second आता है, air exerts pressure, air pressure भी लगाते है, दबाव बनाते है किसी चीज़ पे, चलो उसके बारे में पढ़ते है, the weight of air pushes down on everything around us in all direction, जो हवा का weight है, वो क्या करते है, हर एक चीज़ को हमारे चारो तरफ फैला देता है, ठीक है, और इस चीज़ को हम क्या कहते है, air pressure के नाम से जानते है, अब air pressure हमारी कई तरीके से help करते है, air pressure helps us in many ways, कई तरीके से help करते है, जैसे पहली ची होते हैं, उसमें ink fill कर पाते हैं, straw से हम पानी या फिर कोई भी juice जो आप पीते हो, तो straw की help से ही आप वो पी पाते हो, fill up a syringe, जो injection लगाते हैं, तो syringe को fill करते हैं, उसमें medicine डालते हैं, तो वो भी इसके pressure की वज़ए से होता है, and even fill up droppers, dropper होता है ना, जैसे कान में, या उसको fill कर पाते हैं, ठीक है, अब इसको देखो, ये आपको एक activity दी गई है, आप इसको अगर try करकी देखना, आपको क्या दिया गया है, कि आपको सबसे पहले क्या क्या करना है, straw लेना है, और juice लेना है, ठीक है, जब glass में आप straw डालो, और उसके बाद थोड़ा सा juice पीओ आप straw के help से, क्या आप कर पा रहे हो, तो पीपाओगे ना जब थोड़ा सा जब सक करोगे, उसके बाद आप क्या कहते हो, कि now lift the straw a little above the level of the juice, अगर आपके जो glass है, उसमें यहां तक juice है, आपको straw उपर उठानी है, जूस से थोड़ी से उपर रखने, and try to suck up, अब पीने की को through the straw, आपको straw की help से क्या मिलेगा, हवा मुँ में आरी है ना आपकी, तो जो air है, वो हवा उपर आएगी आपके, ठीक है, हवा ही ले पाएंगे, क्योंकि juice तो आई नहीं पाएगा ना आपको, तो यह क्या है, कि जो air है, वो pressure डालती है, and जब आप blow भी करेंगे, कभी आपन चोर है ना आपका, ठीक है, अब इसके बाद आता है, air occupies space, यह third property है, air occupies space, first हमने क्या पढ़ा, कि air has weight, air का weight होता है, second हमने पढ़ा, air exerts pressure, air pressure भी लगाती है, and third हमने पढ़ा, air occupies space, air से space, air जो हवा है, वो थोड़ा space रख लेती है, तो अब इसके लिए क्या है, कि क्या बता रहे हैं आपको, कि कभी आपने, जो bicycle का tire puncture हो जाता है, उसमें हवा नहीं होती, कभी वैसा देखा है, और अगर हम उसमें हवा भरते हैं, we fill the air inside the tire with the help of pump, pump की हल से भरते हैं, तो the air filled inside the tire gets a firm shape, क्या करते हैं, shape ले ले लेती है, जिस से road को touch करते हैं बिलकुल, और अगर air होती है, तो थोड़ा सा आपको फूला हुआ दिखेगा, उचा उठा सा दिखेगा, तो वो क्या है, उसने उसको क्या दिया है, shape दिया है, ठीक है, air shape भी मलब लेती है, space लेती है, उस जगह पर, उस tube के अंदर air जाएगी, तो वो tube भर जाते हैं, इसका दूसा example बेटा देखो, जो easy है, वो क्या है, कभी balloon लेके देखो, आप balloon को, जब उसमें फूक मारते हो, तो balloon फूलना स्टार्ट होता है, ठीक है, तो वो क्या कर रहा है, वहाँ पे air उस balloon के अंदर जगह ले रही है, space occupy कर रही है, तभी तो वो balloon stretch हो रहा है तो वो क्या बताता है, कि air occupies space, अब बेटा इसके साथ जो आपकी time please exercise है, यह आपको करनी है, ठीक है, जैसे nitrogen, nitrogen क्या है, हमारे atmosphere में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली gas है, तो क्या लिखेंगे, most abundant gas in the air, तो nitrogen का हो जाएगा, oxygen, oxygen क्या है, हमारे लिए survival के लिए important है, survival of human beings and animals carbon dioxide कि में काम आती है, photosynthesis में, argon का क्या काम है, using light bulbs and air mixture of many gases, ठीक है, और उसके बाद आपको जो यह नीचे दी गए है, तीन जो आपको picture दी गए है, उसके according, आपको जो तीनों property बताई गई है, कि air exerts, air occupies space, first वाले में, इसमें air exerts pressure and air has weight, ठीक है, तो यह आपको time please exercise अपनी book में, neat and clean handwriting में करनी है, okay बिटा, thank you